Welcome back guys, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि मिसोप्रोस्टोल टैबलेट लेने के कितने टाइम के बाद आपको bleeding स्टार्ट होती है। तो चलिए आज के वीडियो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, जो मिसोप्रोस्टोल टैबलेट है ये यूजली एमटीपी किट के साथ आती है और अलग से चार टैबलेट्स भी आती हैं। जो एमटीपी किट है उसका यूज़ अनवांटेड प्रेगनेंसी को ख़त्म करने के लिए यूज़ होता है और जो एमटीपी किट है उसमें पांच टैबलेट आती है। जो पहली बड़ी गोली होती है वो मिफेप्रिस्टोन की होती है, जिसको आपको स्टेट लेना होता है और फिर 48 घंटे का गैप रखने के बाद आपको जो है मिसोप्रोस्टोल टैबलेट लेनी होती है। और जो चार टैबलेट्स आती हैं अलग से मिसोप्रोस्टोल की, उसका यूज़ यूजली अगर आपको नेचुरली मिसकैरेज हुआ है और bleeding स्टार्ट हो गई है तो bleeding को इंड्यूस करने के लिए डॉक्टर आपको ये टैबलेट रेकमेंड करते हैं। आगे हम लोग डिस्कस करें इस टैबलेट के डोज के बारे में और ये कैसे यूज़ करनी होती है, कैसे काम करती है। तो देखिए, जो मिसोप्रोस्टोल है उसकी जो सिंगल टैबलेट होती है वो 200 माइक्रोग्राम की होती है और चार टैबलेट 800 माइक्रोग्राम की हो गई। बात करें इसके काम करने की तो ये यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस पैदा करती हैं, सिकुड़न पैदा करती हैं। कॉन्ट्रैक्शंस जब पैदा करेंगी तब आपको bleeding इंड्यूस होती है और जो प्रेगनेंसी के प्रोडक्ट्स होते हैं वो कॉन्ट्रैक्शंस के कारण यूट्रस से बाहर निकलते हैं। ठीक है, लेनी कैसे होती है ये टैबलेट्स? तो देखिए, जो अगर आपने एमटीपी किट ली है तो पहली बड़ी गोली के 48 घंटे के गैप के बाद आपको मिसोप्रोस्टोल की टैबलेट लेनी होती है। और यूजली जो डॉक्टर हैं ये आपको एडवाइस करेंगे कि भाई आप 48 घंटे का गैप रखो, दो टैबलेट स्टेट 48 घंटे पर लेनी होती है, फिर तीन घंटे का गैप रख के आपको दो टैबलेट दोबारा से मिसोप्रोस्टोल की लेनी होती है। कैसे लेते हैं? या तो आप गालों के बीच में रख लो या फिर जीभ के नीचे रखो या फिर आप वजाइनली भी ले सकते हो। अगर वजाइनली लेते हो तो फिर आपको एक साथ चार टैबलेट्स लेनी होती है। जब आप इन रूट से, इस timing से मिसोप्रोस्टोल लेते हो तो फिर आपको 30 मिनट से 4 घंटे के बीच में bleeding स्टार्ट हो जाती है। कभी-कभी जो लोग हैं वो प्रेस्क्राइब मेथड से ही इन टैबलेट्स को नहीं लेते हैं और ऐसे ही डायरेक्ट जाके अनवांटेड प्रेगनेंसी के केस में ऐसा होता है यूजली कि भाई डायरेक्ट वो जाते हैं फार्मेसी पर, दवाइयों की दुकान पर, और फिर वो एमटीपी किट को परचेज कर लेते हैं और फिर गलत तरीके से आ, इन किट का यूज़ करते हैं। जैसे आ, जो पहली बड़ी गोली होती है मिफेप्रिस्टोन की, वो ले लेते हैं और फिर 24 घंटे बाद या फिर 12 घंटे के बाद फिर नेक्स्ट टैबलेट्स ले लेते हैं। और जो अनमेरिड कपल्स होते हैं उनको तो भाई रहता ही है अनवांटेड प्रेगनेंसी का रिस्क, तो वो बहुत जल्दबाजी करते हैं। उनको ये लगता है कि भाई जितनी जल्दी हम लोग इन टैबलेट्स का यूज़ करेंगे तो प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर गलत तरीके से, गलत रूट से, गलत डोज अगर लेते हो तो फिर अबॉर्शन कंप्लीट नहीं होता, इनकम्प्लीट होता है और ये आपको फिर आगे और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करता है। और अगर आपने गलत तरीके से इन किट्स को लिया और जो timing है वो भी आपने सही से नहीं रखी तो आपको bleeding 24 our में भी स्टार्ट हो सकती है। यूजली अगर आपने पहली बारी मिसोप्रोस्टोल ली है तो आपको जो bleeding है वो 24 घंटे में स्टार्ट हो सकती है अगर आपने गलत तरीके से, गलत timing से, गलत डोज ली है। और कभी-कभी आपको बहत्तर घंटे भी लग सकते हैं, लेकिन बहत्तर घंटे से ज़्यादा का टाइम नहीं लगता है। अगर आपको बहत्तर घंटे में bleeding स्टार्ट नहीं होती मिसोप्रोस्टोल लेने के बाद, फिर आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। इमीडिएटली करेंगे तो बढ़िया रहोगे। आपको दोबारा से टैबलेट रेकमेंड की जाती हैं, सही डोज जो है आपकी एज के अकॉर्डिंग, आपके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, आपकी जो भी मेडिकल हिस्ट्री है, डिजीज़ हिस्ट्री है, उसके अकॉर्डिंग आपको जो भी डोज होती है, जो भी रूट होती है मेडिसिन को लेने की, वो आपको एडवाइस कर दी जाती है। ओके, तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं, लेकिन स्टिल अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.